यह टेमा गाओं यह जो रास्ता है चिदगाओं मेल से टेमा गाओं बाइपास है और इसी बाइपास पर SMS बायो फिल्स कमपनी को बंद कराने के लिए ग्राम बासियों ने धरना दिया हुआ है इनमें चिदगाओं मेल और पिपलिया कला यह यहां पर अच्छी खासी तादाद में कराम बासि बेट कारो SMS बायो फिल्स कमपनी के खिलाब धना दे रहा है भारत सरकवार द्वारा परियावरन संजक्षन हेतू पेटोल मेथनाल ब्लेडिंग पालिशी के तहत स्थापिट आधुनिक टक्नीक से आधारी तुद्योग हरदा जिले के किमेडने विकाशखंड की ग्राम पंचाज छिदगाओं मेल में यह एसमेश वाईशूल प्राइबेट लिमिटेट कमपनी यहाँ पे इस्टापिट है और छिदगाओं के ग्रामिडों ने इसका बिरोध कर दिया है उनका कहना है यह जानकारी उनसे अभी मागेंगे हम की क्या कहना है वो लोग यहाँ धरने पर बेठे हुए हैं यह देखिए धरना चालू है ग्रामिडों का हम उनसे पूस्ट हैं कि वहाई क्या कारण है आप इस प्रकार धरने पर क्यों बेठे हैं देखिए पूरे ग्रामिडों लोग यहाँ पर नमस्कार जी हमान, क्या समस्जा है आप लोगों की यहां पर धरने पर कप से बेखे हुए हैं यहां कारण है इसको पूर्णो रूच से बंद करना और क्यों करना है किया करण कारण इसका यह सर कि इस से हमारी जो है वो मतलब यह जो नाला है जिसमें उसका पानी निकास हो रहा है वो पूरा नाला पानी प्रदूसित हो रहा है दूसरा इससे इतनी खतरनाक तेज बद्वू आ रही है कि गाओं में जो लोग हैं बच्चे हैं स्कुल में पढ़ने वाले बुजुर्ग युबा सभी को सास लेने में दिक्कत हो रही है परेसानिया हो रही है कहीं प्रकार की ब प्रकार के बड़े भारी बाहन चलते हैं उससे भी आने जाने में यात्रियों को या दो पईया बाहनों को परिशानी होती है मुख्य कारण इसका जो है वो फेकली से निकलने वाली जो दुर्गुंद और उसमें कहीं प्रकार के मिलाए हुए केमिकल उनसे हमको सांस लेने म हमारे गाउं में आया है और हम सभी का यही उद्देश है कि इसको पूर्ण रूप से यहां पर बंद कराना है अबि हमने हमारी आवज यहां होट यहां डेली प्रति दिन प्रसासनी का धिकारी जो है वो आते हैं हरदा से भी आते हैं सवी लोगों से इनके पास पहुंचाई है लेकिन सामने वाला जो है वो थोड़ा सा अर्थिक रूप से प्रवल है इसलिए उसकी फिल्डिंग जादर जमी हुई है और हम लोग जो है वो पूरे 24 घंटे जो है वो धरने पर बेठे हुए हैं वो चाहे कितनी भी ताकत लगा ले कितनी भी उर्जा प्रयोग कर ले लेकिन हम ग्रामबासी सब मिल करके और हमारे एक ही उद्देश है कि किसी ने किसी प्रकार से ये फैक्टरी को हमको बंद करना है बंद करना है और बंद करना है प्रसाशन के अधी गारी भी यहां पर आते होंगे क्या कहना पड़ता है उनका प्रसाशन कुल मिला करके उसका साथ दे रहा है और जब जैसे कोई प्रदूसी जल की जांच होती है तो सामने वाला बंदा दो या तीन दिनों में पूरे जो गंदगी है जो उसका जो नाला है जहां से पानी का निकास होता है उसको बड़े-बड़े मोटर पंप के द्वारा उसको पूरा साप कर देता है उस चेंपल की जांच होती है और उसकी जांच जो है वो आती है कि इसमें सुनने है इसका परिणाम सुनने है वो कंपनी के परक्ष में चली जाती है हम लोगों की और जो है वो आज तक कोई सकारात्मक उसका परिणाम जो है वो नहीं आया हिए कि आज चौथा दिन है आप क्या कहना चाह रहे थे समझोते के लिए एटीम साफ टिमर नी 11 अदमी नाम दे के कोटवार ने मतलब नाम दिये और हम 11 अदमी बेठने गए अधिकारी पास तो उनने पूछा कि आपको क्या तकलीव है तो मेनेजर से पूछा क्यों भाई फिर क्य क्या होगा कंपनी मेनेजर से तो मेनेजर ने कहा कि हमने डेल करोड में जर्मनी से मसीन पुलाई है तो 70% बदभू कम हो जाई है तो वहां पूप बता रहे हैं और जो जाच आई है आभे सराप ने जो जाच में दिया है कि बिलकुल बदभू नहीं है सुन्य है पताईया सा तुम बाहर से जो है वो इतनी बड़ी तकनीकी मसीने बुला करके और क्यों बुलवा रहा है यहां पर क्यों लगा रहे है इसका मतलब यह है कि आप जानते हैं कि यह सुगंद नहीं दुरगंद है समझोता है मैं हम राजी नहीं हुए है इसलिए हमको कदापी इनकी कोई भ पार्ग दर्शन की उसके आवसेपना पड़ेगी तो हम सब उसके लिए भी तैयार है क्यों भी यह तैयार हो आप क्या कहना चाह रहा है तो मेरे नाम दूला सिंग राश्पूत ग्राम शित्गां को निवासी हूँ और इस सभी निवासी करना जहां पर दने में बैठे हैं कि इसका कारण यह है कि जो गाओं परेसान है इस फैक्टी से इसलिए हम सब ग्राम बसी ज्राम शित्गाओं में और पीपल्य कंड़ा पिछले चार दिन से में दंदे पर बेटे हैं कल जो बाकिया बीता है शिक्ताओं के उपर वो आपको मैं चर्चम बता रहा हूँ कि कल जो बहुत केज़ बारी स्तीरात में में साड़े ग्यारा बार है तो भेंग कर पानी गिरा जो बसले पानी फेक्ट्रीम्डा पूरा बेला हो गया फेक्ट्रीमर DROBen प्लाए से फेक्ट्रीमर और एälle में बार से यंदरने में और भी नीजो बार संकरती पानी की पानी च्ञुरू निकाल तक प्लाइक पानी पानी नहां सकत्सक्ति का दपए का जजरू Gol तड़के गए उनने नल्ले में जाके देखा सारा गंदा पानी फेक्टिका केमिकल वाला महां पे आ गया उसके वाद हमने तेसिलदार मोजे साब को फोन लगाया किसा आप आए इस पानी की जाच करें हम लोगों ने तीन चार कुप्पे वहां से पानी के पर लिए महां की सब्सक्राइब खड़ा हो जाए तो हम छिद्गाउं दे दें उसको पूरा एसी कंडिशन थी कि आदमी बद्भू थी कि आप महां पे एक सेकर निकर सकते कुछ बच्चे उल्टी भी कर ली उनको डाक्टर को भी दिखाया तेसिलदार साब आया तेसिलदार साब ने बोला ह पानी बल कर देगा इस बीच में फ्रेक्टरी वालों ने अपनी लगा रखी ए उनने मोटर चालू करके नल्ने पानी वहना चालू कर दिया हम अम इस अब घंता बीता है इसमें आदा उन्हें पानी वहा दिया जो रिन्टीती थी अब खतन कर रहे आप जड़ी कर आघ़ा जल्दे नहीं कुछ काम होगा आप अंदर चलो तेशिल दार साब को ने मना वो दे नहीं हमारे भोश्च बाद करेंगे फिर आप जाएंगे मतलब फेक्ट्री आज इतनी बड़ी हो गई कि सास की अधिकारी यो तेशिल का माली के तेशिल देखता है यह फेक्ट्री वाला इत बाहर से आके यह हम किशी प्रकार से होने नहीं देंगे आज हम चार दिन से बैटने हैं जैसा जैसा समय बीटता जाएगा बैसा बैसा हमारा आक्रोज भी बढ़ेगा साब आकरोज बढ़ने का कारण यह है जो अस्त बैस च्छट्दों मेल पीपलया कला है यह एक छंत है हम मैं हमारे बच्चा कोई चीज आ रही है तो महाई भी भी रोखेंगे शाहसन उनकी थाकत लखायगा हम हमारी थाकत लगाएंगे हम भी किसने बनाया जंता ने मनाया जंता के बोट से आप महां के बीटे हैं थापको के कुरसी पर बीठाया और आप लोगों को वहारा ध्यान पूरा बरकास कर देंगे एक भी बॉर्ट कहीं नहीं नहीं जाएगा सारे बोट कोई डालेंगे को छंपक है नी होगे कोई फ diff Own और अध़ी बना लेगा कि गांपचमा उनलेगा अंग नेपाल राजे का सासन ये छेद गाउं में भी हमारे गाहओं का सासन रहेगा करो करकोँ जटने सकत हम स्क्राइब। जटने सकत एंड करकोईब। कि जटने सकत एंड हैरन calm ये जे जाल, ये जो, ये जी जाल